दोस्तों नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। NewsClick के कार्यक्रम AajKiBaat के साथ मैं urmilesh। अपने देश की जो सरकार है यानी केंद्र सरकार, अगर उसके रिश्ते देखे जाएं राज्यों की सरकारों से, तो भाजपा शासित जो राज्य हैं उनके अलावा जितनी विपक्षी दलों द्वारा शासित सरकारें हैं उसमें शायद ही किसी सरकार से उसके संबंध नॉर्मल हों, सामान्य हों। सिर्फ एक अपवाद माना जा सकता है और वो नवीन पटनायक जी की ओडिशा सरकार है। लेकिन नवीन पटनायक जी की अगुवाई वाली बीजेडी की सरकार BJP के काफ़ी करीब है, इसलिए उसको बहुत कंसिस्टेंट या बहुत सुसंगत विपक्षी दल की सरकार भी नहीं कहा जा सकता, क्योंकि ज़्यादातर जो केंद्रीय विधेयक हैं संसद में उस पर वो आमतौर पे सरकार का साथ देती है। अनेक मुद्दों पर, अभी हाल के जो मुद्दे ताज़ा हैं उनमें भी वो साथ दे रही है। तो लेकिन जो विपक्ष की सरकारें हैं उसमें इस वक्त, जैसा मैंने कहा कि सबके साथ उनके रिश्ते असामान्य हैं, किसी के साथ नॉर्मल रिलेशनशिप नहीं है, टकराव लगातार बना हुआ है। वो झारखंड की सरकार हो, केरल की सरकार हो, तमिलनाडु की सरकार हो, आप ले लीजिए राजस्थान की सरकार हो, छत्तीसगढ़ की सरकार हो, और महाराष्ट्र की सरकार जो थी उसके साथ तो देखिए क्या हादसा हुआ, वहाँ अपनी सरकार आ गई। वहाँ शिवसेना जो रूलिंग पार्टी थी, गठबंधन में सबसे बड़ी पार्टी के तौर पे, उसका बुरा हाल हो गया। तो महाराष्ट्र के बाद अगर देखा जाए तो सर्वाधिक जिस सरकार से और जिस राज्य से इस समय केंद्र सरकार की और खासकर भारतीय जनता पार्टी की, केंद्रीय नेतृत्व और भारतीय जनता पार्टी, इसके साथ जिनका ज़्यादा टकराव चल रहा है जिस राज्य और, और राज्य की सरकार के साथ, वो है Telangana. Telangana में केसीआर के चंद्रशेखर राव, उनकी सरकार, उनकी पार्टी के साथ अगर आपको याद हो तो 2014 में जब narendra modi जी की अगुवाई में NDA सरकार बनी थी, भारतीय जनता पार्टी की सरकार केंद्र में बनी थी, तो तकरीबन 5 साल केसीआर को बिल्कुल NDA का सबसे करीबी एक तरह से संगठन या एक घटक माना जाता था। वो अंदर तो नहीं थे, लेकिन वो हर मुद्दे पर सरकार के साथ आमतौर पे दिखाई देते थे। ये कहना बहुत डिफिकल्ट था कि नवीन पटनायक जी की सरकार और केसीआर की सरकार में ज़्यादा क्लोज कौन है NDA के, NDA से।
वहाँ यज्ञ भी होते थे खूब और तमाम तरह के ऐसे कार्यक्रम होते थे जिन पर हिंदुत्व की ताकतें बहुत खुश होती थीं। राज्य की तरफ से, राज्य सरकार की तरफ से बड़े-बड़े धार्मिक आयोजन होते थे। उन आयोजनों में एक बार तो प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया को भी बुलाया गया, हालांकि वो उतर नहीं सके क्योंकि पांडाल में आग लग गई थी, वो भी किस्सा मुझे याद है। तो दोस्तों, अजीबो गरीब परिस्थिति पैदा हो गई 2019 के बाद, जब केसीआर और केंद्र की narendra modi सरकार के बीच में रिश्ते अचानक खराब हो गए। अब प्रधानमंत्री जी वहां जाते हैं तो प्रोटोकॉल के हिसाब से निश्चय ही मुख्यमंत्री का एयरपोर्ट आकर उनको रिसीव करना एक वाजिब और एक सामान्य प्रक्रिया है। लेकिन चंद्रशेखर राव उनको रिसीव करने भी अब नहीं जा रहे हैं। वो प्रेसिडेंशियल जो कैंडिडेट विपक्ष के हैं यशवंत सिन्हा, उनको रिसीव करने चले गए एयरपोर्ट, लेकिन प्रधानमंत्री को रिसीव करने के लिए अपने एक मंत्री को उन्होंने भेज दिया। कुछ समय पहले फरवरी महीने में, संभवतः इसी फरवरी, इसी साल के फरवरी महीने में, जब वो एक रामानुजाचार्य जी की एक विशाल प्रतिमा का अनावरण करने गए थे प्रधानमंत्री, hyderabad के जस्ट शहर के कुछ बाहर वह प्रतिमा स्थापित हुई थी। उस समारोह के दौरान भी चंद्रशेखर राव जी एयरपोर्ट पर रिसीव उनको करने नहीं गए, समारोह में भी उपस्थित नहीं हुए क्योंकि उस समय वह अस्वस्थ थे ऐसा कहा गया। और भी कुछ मौके आए जब वो नहीं गए। तो ये जो माहौल अचानक बदल गया कि 2019 तक बहुत सामान्य माहौल थे, इतना, इतनी गर्मजोशी थी रिश्तों में कि पूछिए मत। विपक्ष पर हमलावर होकर बोला करते थे केसीआर, खासकर सेंट्रल केंद्रीय स्तर पर जो विपक्ष है। लेकिन अब वो पूरी बुरी तरह, बुरी तरह भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ खड़े हो गए हैं और भारतीय जनता पार्टी उनके खिलाफ। केंद्रीय नेतृत्व जो भारतीय जनता पार्टी का है वो चाहता है कि उनका भी हाल वो काश उद्धव ठाकरे का हाल की तरह कर दे। लेकिन दोस्तों, हम आज जो आपको इस वीडियो में बताने जा रहे हैं कि क्या वजह है कि Telangana में उद्धव ठाकरे के अध्याय को रिपीट नहीं किया जा सकता। उस अध्याय को रिपीट न करने के पीछे जो सबसे बड़ा कारण है वो है Telangana स्टेट में जो दलगत स्थिति विधानसभा की है वो है।
और दूसरा कारण यह है कि कोई इस तरह का एकनाथ शिंदे भी नहीं नजर आता है टीआरएस में जो भारतीय जनता पार्टी के लिए मददगार साबित हो। चलो इस विधानसभा में नहीं तो अगले चुनाव में ऐसी भी कोई संभावना नजर नहीं आ रही है। अगर देखा जाए तो Telangana की जो असेंबली है उसमें 119 सीटें हैं और 119 सीटों में टीआरएस के पास 103 सीटें हैं, 103। AIMIM के पास 7 सीटें हैं, कांग्रेस के पास 6 सीटें हैं और BJP के पास महज 3 सीट है। उसमें भी वो जीती थी पिछले चुनाव में, पिछले का मतलब 2018 के चुनाव में सिर्फ एक सीट पाई थी, एक सीट। दो सीटें उसने बाई इलेक्शन में जीती हैं, हुजूराबाद, हुजूराबाद और एक और सीट। और दोस्तों बाई इलेक्शन में उसने लोकसभा की भी सीट जीती, यह बड़ी दिलचस्प बात है। और 2019 के बाद से BJP का ग्राफ लगातार लगातार Telangana में बढ़ता गया है, इसमें कोई दो राय नहीं है। यही वो कारण है, यही वो कारण है जिससे कि के चंद्रशेखर राव ये जानते हुए भी कि BJP Telangana में फिलहाल महाराष्ट्र जैसा कोई खेल उनके खिल, उनके खिलाफ नहीं कर सकती, उनको उद्धव ठाकरे नहीं बना सकते वो फिलहाल इस विधानसभा में, लेकिन केसीआर के सामने BJP की चुनौती 3 सदस्यों वाली BJP असेंबली में जो है उससे वो ज्यादा भयभीत है कांग्रेस के मुकाबले। क्यों? क्योंकि अगर देखा जाए तो भारतीय जनता पार्टी ने हैदराबाद के म्युनिसिपल कॉरपोरेशन के इलेक्शन में जो टोटल सीटें जहां पर 150 हैं, वहां टीआरएस को 56 सीटें मिली, 56। BJP को 48 सीटें मिल गईं, जबकि पहले चार एक सीटें, चार पांच सीटें पाया करती थी वो, और AIMIM को 44 सीट मिली। तो दोस्तों इस तरह की परफॉर्मेंस रही। और जहां तक बाई elections का सवाल है, बाई elections में भी हाल के जो बाई elections हुए हैं उसमें टीआरएस को बहुत बुरी तरह से 2 सीटों पर उसने असेंबली में हरा दिया। अब टीआरएस ने यह कहा कि ये कांग्रेस ने शिफ्ट किया है अपना वोट BJP को, इसलिए उसने चुनाव में हराया। लेकिन फिर लोकसभा में कैसे हार गई टीआरएस? 2019 के इलेक्शन में टीआरएस चीफ और चंद्रशेखर राव यानी मुख्यमंत्री की अपनी बेटी कविता, वो निजामाबाद से हार गई चुनाव। कन्विंसिंग विक्ट्री थी BJP की। तो इसमें कोई दो राय नहीं है कि भारतीय जनता पार्टी ने केंद्र में modi सरकार के दूसरे कार्यकाल से अपना ग्राफ बढ़ाना तेज कर दिया। और यही वो चिंता है जो टीआरएस को और के चंद्रशेखर राव को सता रही है। ऐसे में जो दोनों खेमों के बीच में टकराव बढ़ रहा है, उसमें क्या कोई ऐसी ताकत है जो कहीं से कोई बड़ा खेला कर सकती है? दोस्तों, फिलहाल कांग्रेस पार्टी खेला करने के हालत में नहीं नजर आती। क्या AIMIM जो उत्तर भारत में आमतौर पे जिसके बारे में कहा जाता है कि वो हिंदी हार्टलैंड में कई जगह और अब पिछले दिनों बंगाल में भी कुछ इस प्रकार चुनाव में उतरती है कि उससे भारतीय जनता पार्टी को फायदा हो जाता है। AIMIM भले कहे कि उसका इरादा ऐसा नहीं है, हम भी कोई इस पर शक नहीं कर रहे हैं, लेकिन जो राजनीतिक विश्लेषक हैं और पॉलिटिकल पार्टी जो विपक्ष की है वो ये कहती हैं कि उसके चुनाव लड़ने से फायदा BJP को होता है। और जिन स्टेट्स में उसके लोगों की, उसके समर्थकों की संख्या ज्यादा नहीं है, वहां भी वो ज्यादा से ज्यादा सीटों पर लड़ने के लिए तैयार हो जाती है। लेकिन क्या वो AIMIM जिसकी जन्मस्थली हैदराबाद है, क्या वो Telangana में कोई खेला कर सकती है इस तरह का जैसा कि यूपी, बिहार और बंगाल में वो कर, करती रही है? दोस्तों, जो Telangana की राजनीति को अच्छी तरह समझते हैं उनका मानना है कि ऐसा संभव नहीं है। उसकी वजह क्या है? उसकी वजह है कि एक तो AIMIM की ज़्यादा महत्वाकांक्षा जो Telangana में है वो सिकंदराबाद और हैदराबाद की सीटों को निकालने में होती है, लोकसभा की भी और विधानसभा की भी। इसके अलावा जो शेष Telangana है, यानी अर्बन, सेमी अर्बन या जो रूरल Telangana है हैदराबाद के अलावा, अगर वहां देखा जाए तो टीआरएस AIMIM से कम बड़ी ताकत मुस्लिम कम्युनिटी में भी नहीं है। इसकी वजह दो है। पहली बात तो जब Telangana के लिए आंदोलन चल रहा था अलग Telangana के लिए, उसमें बड़ी दिलचस्प बात थी कि AIMIM अलग Telangana के पक्ष में उस तरह से नहीं थी, लेकिन जो मुस्लिम कम्युनिटी है हैदराबाद से बाहर, सिकंदराबाद से बाहर, रूरल एरियाज में, छोटे मझोले शहरों कस्बों में, वो दूसरी कम्युनिटी के लोगों के साथ, वो अलग Telangana के साथ थी, अलग Telangana आंदोलन की पार्टिसिपेंट थी मुस्लिम कम्युनिटी। और Telangana में अगर देखा जाए तो 10 ऐसे जिले हैं जहां पर 10% से या 10% या 10% से ऊपर मुस्लिम कम्युनिटी, मुस्लिम आबादी है। ये जिले हैं कमारेड्डी, हैदराबाद, महबूब नगर, मलकानगिरी, मलकागिरी, निर्मल, निजामाबाद, रंगारेड्डी, संगारेड्डी, विकराबाद, वारंगल शहरी। इन इलाकों में 10% या 10% से अधिक आबादी मुसलमानों की है।
और इन इलाकों में मुस्लिम कम्युनिटी के मेजॉरिटी वोट जो है वो टीआरएस को जा रहे हैं। टीआरएस को खुला समर्थन उनका दिखाई देता है लोकसभा में भी और विधानसभा में। एक बहुत बड़ा पहलू ये है। तो AIMIM मुस्लिम कम्युनिटी को स्वयं Telangana में प्रभावित नहीं कर सकती अगर वो टीआरएस के खिलाफ भी उतरना चाहे तो, जबकि वो टीआरएस के साथ है अभी। दूसरी बात कि हाल के पाँच छह सालों में टीआरएस सरकार ने संभवतः ये इस तरह का काम करने वाली पहली सरकार है कि उसने 200 विद्यालय, मुस्लिम विद्यालय, मॉडर्न मुस्लिम विद्यालय उसने खोले हैं और ये पूरी तरह फ्री ऑफ कॉस्ट है। हॉस्टल भी इसमें शामिल है। एक कॉलेज खोला है सिर्फ मुस्लिम बच्चों के लिए। इस तरह के बहुत सारे प्रोग्राम उन्होंने लिए हैं। शादी में जो गरीब तबके के मुसलमान हैं उनके बेटियों की शादी में भी पैसा दिया जाता है, कैश बाकायदे हर परिवार को। और यही नहीं कि केवल वो मुसलमानों को दिया जाता है, हिंदू कम्युनिटी या दूसरी और जो कम्युनिटीज हैं स्टेट में, उनकी बच्चियों की शादी, खासकर बिलो पॉवर्टी लाइन जो लोग हैं, उनको भी एक लाख से अधिक कुछ रुपए दिए जाते हैं। तो ये वेलफेयर स्कीम्स के मामले में के चंद्रशेखर राव तमिलनाडु की किसी भी सरकार से कम नहीं है। हाल के दिनों में जिस तरह उन्होंने स्टेट की तरफ से जमकर पैसे बांटे हैं लोगों पर, योजनाओं पर, विकास कार्यक्रमों पर कंसंट्रेट के करने के बजाय वेलफेयर इस तरह की स्कीम्स जो हैं, जिसको आप कह सकते हैं कि अनुत्पादक खर्च भी कह सकते हैं कि इसका लॉन्ग टर्म बहुत सारा जो चीज़ है, इसका जो फ़ायदा है वो नहीं निकलता, लेकिन लोग बहुत खुश होते हैं। उदाहरण के तौर पे हमारा मानना है कि अगर शिक्षा पर, स्वास्थ्य सेवाओं पर अगर ज़बरदस्त ढंग से बड़े पैमाने पर पब्लिक सेक्टर को एक्सपेंड किया गया होता, या इरिगेशन पर जिस तरह से उन्होंने पहले क्लेम किया था कि बड़े-बड़े प्रोजेक्ट वो लेकर आ रहे हैं, लेकिन उनके अमली जामा पहनाने में बहुत सारी कमियां भी रही हैं। तो लेकिन कुल मिलाकर लोगों को खुश करने की एक कला चंद्रशेखर राव को भी आती है। तो चंद्रशेखर राव यही कारण है कि BJP से मुठभेड़ की मुद्रा में तो हैं, क्योंकि उनको मालूम है कि ये एक उभरती हुई ताकत है और शायद, शायद इस चुनाव में, अगले चुनाव में 2023 के विधानसभा के चुनाव में BJP बड़ी ताकत के रूप में इमर्ज कर सकती है। लेकिन उनको ये शायद भरोसा है कि किसी भी कीमत पर उन सरकार तो उन्हीं की बनेगी। कांग्रेस पार्टी भी अपनी टैली, अपनी संख्या, दलगत संख्या बढ़ा सकती है और BJP भी बढ़ा सकती है, लेकिन ये कहना बहुत कठिन है कि BJP और कांग्रेस में कौन ज़्यादा सीटें पाएगा। फिलहाल BJP का इंडिकेशन ज़्यादा नजर आ रहा है और यही कारण है कि चंद्रशेखर राव कांग्रेस को लेकर उतने होस्टाइल, उतने एग्रेसिव अब नहीं है जितने कि BJP को लेकर हैं। और BJP भी हर कीमत पर चंद्रशेखर राव के आधार में एक एक यूं कहा जाए कटौती करने की या उसको इंक्रोच करने की कोशिश कर रही है। ओबीसी में उसने अपने पांव काफ़ी तेजी से आगे बढ़ाए हैं। तो देखना होगा कि क्या Telangana की सरकार को डिस्टेबलाइज करने की कोशिश जो अगर की जा रही है केंद्र की तरफ से, BJP की तरफ से, तो वो किस हद तक सफल हो पाती है। क्योंकि केंद्र को और BJP के नेताओं को मालूम है कि 2024 के लोकसभा इलेक्शन में चंद्रशेखर राव अगर 2023 का चुनाव, विधानसभा का चुनाव जीत जाते हैं तो बहुत बड़ा रोल वो विपक्ष की तरफ से अदा करेंगे और स्टेट स्टेट घूमेंगे और उसका असर पड़ेगा। तो यही कारण है कि चंद्रशेखर राव जो बेहद एग्रेसिव हैं, बेहद लड़ने की मुद्रा में हैं, वो उनको किसी भी तरह BJP एक तरह से परेशान करना चाहती है, उनको हतोत्साहित करना चाहती है ताकि वो मुखर न हो सकें। लेकिन जहां तक महाराष्ट्र का प्रश्न है, महाराष्ट्र का अध्याय दोहराना Telangana में फिलहाल BJP के लिए बहुत मुश्किल है, टेढ़ी खीर है। तो दोस्तों आज बस इतना ही। नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल।